कैसे हो सर वेलकम टू स्टेडी हैक्स आज की जो करंट फेर्स है इस वेरे इंपोर्टन फोर यो एक्जाम आए देखते हैं आज का स्पेशल डे आज जो डे है यह रिमेंबरेंस ओफ विक्टम जो स्लेवरी की जो जिनको नुक्सान पहुंचा है स्लेवरी की वज़े से उनकी लिगेंट आज की जाता है स्लेवरी जानी की जो दासप्रता रहती है आपकी दास की जो सिस्टम रहता है प्लब्रेंज जाता है यह 25 मार्च एवरी इयर एम जो है और मतलब उनको याद करना जो सफ़र हुए हैं जो मर गएं इसकी वज़े से का अवेयर्स फैलाना जो डें हमने कब सेलिब्रेट किया था रिलेटिटू रेशियजम थीम जो है इसकी एंडिंग स्लेवरी लिगेसी ओफ रेशियजम ग्लोबल इंपैरिटी पॉर जस्टिस कि इसके खिलाफ हमने क्या लड़ना है इस लेवरी को खतम करना नेक्स्ट है Oxfam Commitment to Reducing Inequality Index 2020 अभी निकल के आया रिसेंटली जो लेबर एंड इंप्लॉइमेंट मिनिस्टर है उनके दौरा इंफॉर्म किया गया लोग सभा में जो Oxfam Commitment Reducing Inequality Index 2020 आया है लैक लैक ओफ क्लैरेटी इसमें देखने को मिली है जैसे यहां पर उन्होंने बताया चार नहीं जो श्रम कोड जैसे न्यू लेबर कोड देखने को मिले उन पर ध्यान नहीं दिया गया उससे से रिलेटेड जिसके कारह हमारे जो इंडिया की रैंक है 129 रही इस इंडेक्स में आउट ओफ फिफ्टी एट कंट्री में से गवर्मेंट की जो पॉलिसीज है जो एक्शन्स है कुछ एरियास में रिलेटेड टू एजुकेशन हैल्ट सोशल प्रोटेक्शन टेक्सेशन औ इसका जो में रिजन है वीक लेबर राइट्स देखने को मिले हाइए इंसिडेंट्स देखने को मिले इसमें वन्रेलेबर इंप्लॉयमेंट से रिलेटेड नाइजीरिया बहरीन और इंडिया ने एक्सपीरिंस किया वर्ल्ट फास्टेस ग्रोइंग आउट ब्रेक्ट जो क काम करते हैं। इंडस्ट्रीज में जो व मैंन कैटेगरी में रही है एल है इसगेयड अंधर परदेश भी देखने को मिली 73.6% अगर पब्लिक सर्विसिस की बात करें 141 इसका रैंक रहा इंडिया का रैंक 19 रहा taxation pillar में 10% only workforce है इंडिया के formal sector में 2020 का जो CRI index है इसमें टॉप नॉर्वे के द्वारा किया गया साउच सुडान इसमें lowest ranking में रहा इंडेक्स जो है 158 पुजीशन का आप यहां पर भी दे सकते हैं इंडिया का रैंक पब्लिक सर्विसिस रैंकिंग में टेक्स रैंकिंग में लेबर रैंकिंग में आवरार रैंकिंग आपको 129 देखने को में बांगलादेश उसके बाद नेपाल बुटान अफगानिस्तान शिरिलंका ओक्सफ़ॉम इंटरनेशनल जो है यह इंडिपेंटेंट नौन और गावर्मेंट ऑल्गनाजेशन्स हैं जो फाउंड की गए 1995 में इसका जो हैड़कॉर्टर है नेरोबी कीनिया में देखने को मिलता है ग्लोबल इनिक्वालिटी क्रैसिस रिपोर्ट भी ओक्सफ़ॉम के द्वारा ही रिलीज की जाती है इसके इलावा इनिक्वालिटी वायरिस रिपोर्ट भी ओक्सफ़ॉम के बारही रिलीज की जाती है आए देखते हैं नेक्स्ट इंपोर्टेंट क्या है हमारे एक्जाम के पॉइंट ओफ यू से हाली में ही अभी जो मीटिंग चल रही है पर्मनेंट इंडस कमिशन की चल रही है जो वन आपको देखने को मिली जो पुल्वामा अटेक हुआ था फिफ्टीन फेबरेरी टूथाउजन नाइटे में बाला को स्ट्राइक ट्वंटिसीक्स फेबरेरी टूथाउजन नाइटीन में इसी के कारण ये मीटिंग जो है ये डिले हुई स्पेशल प्रोविजन ये भी कारण एक रहा जो स्पेशल प्रोविजन हटाएगे जो आर्टिकल 370 के अंडर थे जो स्पेशल स्टेटेस प्रोवाइड करते हैं किसको जे अंड के को इंडिया जो है वो बिल्ट कर रहा है पकाल डूल हाइड्रो इलेक्रिक प्रोजेक्ट 1000 मेगा वाल्ड का रीवर कौन सी है मरू सुधा रीवर जो ट्रिबूटेरी है चिनाव की प्रोजेक्ट जो लोकेटिड वो किष्टवार डिस्टिक जे अंड के में लोकेटिड रहेगा सेकंड जो प्रोजेक्ट है लोवर कलनाई जो चिनाव के उपर डेवलप किया पर्मनेट जो इंडिस कमिशन यो बाय-लेटरल कमिशन है दो कंट्रीस चे बिट्वीइन इंडिया और पाकिस्तान बाय-लेटरल का मतलब एए दो कंट्रीस की बात हो रही है एक रिएग इंप्लिमेंट और मैंच जो है इसका गौल ये इंडिस जो ऑटर ट्रिटी है 1960 की यह क्या काम करती है वाटर को डिस्ट्रिब्यूट्क इंडिया और पाकिस्तान जो गवन की जाती है इंडिया और पाकिस्तान के बिट्वीन जो रिप्रिजेंटेटींटीफ था वो मिल्ड बैंक गोची देखने को मिला partition जो इंडिया में होते है क्रोस इंडस रिवर बेसीन की इसमें इंडर रिवर प्लस फाइव और इसकी में ट्रिबुटरीज हैं आपको वेस्टर्न रिवर्स में देखने को मिलेगी चिनाव जेलम इंडस और इस्टर्न साइड सतलुच ब्यास और रावी इंडस जो ओ चिनाव रावी ब्यास सतलुच यहां के मिलती है यह बगली हाल डैम आपको चिनाव रिवर के उपर देखने को मिलेगा नेक्स्ट है प्रिट्सकर आर्किटेक्ट्चर प्राइस जो इस साल का देखने को मिला है 2021 का वो मिला है एनी लैकेटन जीन फिलिप वैसल जो जो है इस प्राइस के अनाउंस किये गए इंपोर्टेंट है यह पूछे जा सकते हैं एक्जाम में जो इनको प्राइस मिला है लैकेटन को यह किस वोक के लिए मिला है रिफ्लेक्ट आर्किटेक्ट्चर डेमोक्रीटिक स्पिरिट के लिए इनकी जो रेक्योगनेशन है फर्स्ट टाइम आपको देखने को मिला एक फ्रेंच महिला है जिनको यह अवार्ड दिया गया अगर यह फ्रेंच की फर्स्ट है फ्रांस की फर्स्ट महिला है अगर ओवरॉल देखे तो यह सिक्स्थ वूमेन है जिन्होंने डिसीव किया यह जब यह establishment हुई इसकी 1979 से वर्ल्ड प्रीमियर इसको वर्ल डैबल पर नोबल प्रैस माना जाता है आर्किटेक्चर का नेक्स्ट है US-India Artificial Intelligence यह launch किया गया US-India Artificial Intelligence इनिशेटिव जिसको short form में USIAI के नाम से पुकारा जा रहा है यह scale-up है Science and Technology का relationship कैसे बढ़ सके इंडिया और USA में USA इंडिया Artificial Intelligence Initiative है इंडो-US Science Technology firm का जो established किया गया था 2000 में बेसिकली क्या है कि जो इस field में था कि Science and Technology में दोनों आगे बढ़ सके दोनों देश इंडिया और USA इसे focus यह रहेगा कि Artificial Intelligence को कैसे यूज करना है कुछ critical areas में जो respective Nodals Department है इसके Department of Science and Technology Government of India US का Department काम करेगा इसमें focus दिया जाएगा Artificial Intelligence का कुछ critical areas में जैसे healthcare में हम इसको काफी अच्छी से utilize कर सकते हैं smart cities में materials जो रहेगा agriculture में energy and manufacturing sector में Artificial Intelligence है वो essential part है टेकनोलोजी का industries level पे इंडिया ने भी कुछ artificial intelligence से related कुछ चीजों को launch किया जैसे national artificial intelligence strategy नीतिया योग के द्वारा launch की गई national artificial intelligence portal ministry of electronic and information technology के द्वारा रिसेंटली ही माई गोव क्रोना हेल्प डेक्स चैट बोर्ड को two awards दिये गए इन दो categories में यह important है एक्जाम में पुछा जा सकता है best innovation for COVID-19 society people choice COVID-19 overall winner at the recent COG X 2020 COG X जो है prestigious global leadership summit देखने को मिलती है आपको intelligence artificial intelligence and emerging technology की फिल्ड में जो annually held होती है लंडन में नेक्स्ट है रेंथाबोर टाइगर सेंचुरी जो राजिस्थान में पाई जाती है यहां पे six tigers जो है वो missing पाई गए हैं राजिस्थान में रेंथाबोर जो tiger reserve वो लाए करता है eastern part of राजिस्थान स्टेट जो junction है अरावली और विंद्या हिल रेंजिस का comprise करता है रेंथाबोर नेशनल परक स्वाई मान सिंग एंड काईला देवी सेंचुरी आपको यहां पे देखने को मिलेगी रेंथाबोर फोर्ट भी यहां पे situated है फोरेस्ट आपको यहां पे huge तोर पे देखने को मिलेगा जो यह history से related है यह रेंथाबोर फोर्ट जो हजार साल पहले पुराना है यह थी आज की important news आई होप आपको आप इसे like करेंगे अभी कोई भी comment कर सकते है आप related to queries doubts and pdf के लिए आप telegram को जोइन कर सकते हैं thank you for watching जैहिंद